हिंदी फिल्मों के सूपरस्टार सल्मान खान के घर पर फाइरिंग मामले में पनवेल पुलिस ने चार शीट दाखिल कर दी है आपको बता दें कि चार शीट में सल्मान को मारनी के लौरिंस बिश्णोई गैंग के गुंडों की साजिश का पूरा ब्योरा दिया गया है आपको ये भी बताते चले कि पनवेल मजिस्ट्रेट कोट में पिछले हफ़ते पेश तील सो पशास पंडों के इस आरूप पत्र में बताया गया है कि बिश्णोई गैंग ने पंचाबी गायक सिद्धु मूसेवाला की तरह ही सल्मान का मडर प्लान किया था इस चाशीट के हवाले से बताया गया है कि बिश्णोई गैंग के गुंडों के मोबाइल फोन, वाट्सअप ग्रूप, मोबाइल डावर, लोकेशन की जाच और उनके ओडियो वीडियो कॉल की तकनीकी जाच से इस पूरी साजिश का परदाफाश हुआ इसमें बताया गया है कि लॉरिंस के शूटरों ने सल्मान खान के पनवेल वाले अपने फार्म हाउस से शूटिंग के लिए निकलते या लोटते वक्त उन पर हमली की योजना बनाई है इस हत्या को अंजाम देने के लिए एके 47 सहीत कई हाई टेक हतियार भी मंगाए गए थे चाशीर के मुताविक इस केस के जाच अपरेल के शुरुवात में शुरू हुई जब पनवेल के पुलिस इंस्पेक्टर नितिन ठाकरे को सलमान खान पर हमली के बारे में खूफया जानकारी मिली पता चला कि लॉरिंस बिशनोई ने हत्या को अंजाम देने के लिए अपने गैंग मेंबर्स को 25 लाख रुपई की सुपारी दी थी इस गैंग ने इस कान को अंजाम देने के लिए 15-16 गुंडों का एक वाट्सअप गुरूप भी बनाया था जिसमें बिशनोई का कनाडा में रहने वाला चचेरा भाई अनमोल बिशनोई, गोल्डी बरार, अजय कश्य, विनोध भातिय, वास्पी महमूद खान उर्फ चाइना और रिजवान हसन खान शामिल था